हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे properties of Dirac delta function. ठीक है, लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था Dirac delta function की डेफिनेशंस और कुछ जो स्पेसिफिक फंक्शंस होते हैं वो कैसे रिड्यूस होते हैं under certain limits Dirac delta function में। ठीक है, तो आज प्रॉपर्टी पढ़ रहे हैं, जिन जिन प्रॉपर्टीज़ को मैं टिक करूँगा वो इंपॉर्टेंट है, आप उनको कर सकते हो, राइट। तो सबसे पहले ये भी एक इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी है, फर्स्ट प्रॉपर्टी है ये, राइट। तो इसमें क्या होगा, देखिए integration minus infinity to infinity, ध्यान रखना, एफ ऑफ एक्स यहाँ पे लिमिट्स क्या है, minus infinity to plus infinity is always equal to f of a, where f of x is an ordinary, ordinary मतलब क्या है, other than Dirac delta function, not a Dirac delta function. ठीक है, function and continuous at x equal to a पे, ए पे क्या है वो कॉन्टिन्यूअस है, राइट। तो देखिए इसको, तो इस ये हमें प्रूफ करना है, इसका प्रूफ बता रहा हूँ मैं आपको। तो मेरे पास ये आ गई यहाँ से, ये क्या आ जाएगी, ये प्रॉपर्टी है, ठीक है, ये प्रॉपर्टी है, इसका प्रूफ बता रहा हूँ मैं आपको। सपोज अगर डिराक मैं इसको बना, इसको शो करता हूँ तो Dirac delta function कुछ इस तरह का होगा, where, where epsilon is going to zero, right. ये ए माइनस एप्सिलॉन है, ये ए है इसका मिड पॉइंट, और ये ए प्लस एप्सिलॉन है, राइट। ये माइनस है, ध्यान रखना इसका। ये यहाँ पे क्या है, ए माइनस एप्सिलॉन। इस तरह से ये अप्रोच करेगा इन्फिनिटी को। एफ ऑफ एक्स कुछ इस तरह का फंक्शन है, मैंने इस तरह से बना दिया है। अच्छा एक बात देखिए, जब मैं इसको एक्सपेंड करूँगा, राइट, तो जब मैं इसको एक्सपेंड कर रहा हूँ तो ये कुछ इस तरह का बनेगा, minus infinity to a minus epsilon, फिर a minus epsilon to a plus epsilon, और फिर a plus epsilon to epsilon. यहाँ के बीच में Dirac delta function कितना होगा इस लिमिट पे, यहाँ पे क्या है Dirac delta function की वैल्यू ज़ीरो, और यहाँ पे भी ज़ीरो है, तो ये तो ज़ीरो हो गया क्योंकि Dirac delta function ज़ीरो बन रहा है। अब एफ ऑफ एक्स कुछ भी रहे तो f of x into zero is always zero, तो ये ज़ीरो हो गया। अब बचा क्या, ये बच गया। अब इसको ध्यान से देखिए, एप्सिलॉन क्या है मेरे पास, बहुत स्मॉल है, तो एप्सिलॉन बहुत स्मॉल है तो ये क्या होगा, बहुत नैरो होगा। ये जो स्ट्रिप बन रही है ये क्या होगी, बहुत नैरो होगी। तो मैं क्या मान सकता हूँ भाई, यहाँ से लेके जब यहाँ तक जा रहा है तो ऑल जो एफ ऑफ एक्स, एक्स की जो वैल्यू होगी वो ऑलमोस्ट कितनी होगी, जो इसकी वैल्यू एफ ऑफ ए पे होगी, मैं कॉन्स्टेंट मान सकता हूँ। देखो अगर इसकी विड्थ ज़्यादा होती, मान लो यहाँ से लेके यहाँ तक होती तो, तो वेरी कर रहा है, सिग्निफिकेंस वेरिएशन है इसमें, राइट। बट क्या है, जैसे जैसे मैं इसको जितना नैरो करूँगा, क्योंकि epsilon is tending to zero, तो क्या होगा, ये पे अप्रोच करेगा, तो इस रेंज में, तो मैं इसकी इस रेंज में अप्रोक्सीमेटली कितनी वैल्यू ले सकता हूँ इसकी, ऑलमोस्ट जितनी वैल्यू इसकी ए पे होगी, राइट। तो बस यही था इसमें। So as epsilon is very small, so we can assume the, uh, value of f of x constant from a minus a to a plus a तक क्या ले सकता हूँ मैं कांस्टेंट। तो क्या f of x is approximately equal to f of a. So तो कांस्टेंट, इन, कांस्टेंट से बाहर आ गया ये, सॉरी इंटीग्रेशन से बाहर आ गया, राइट। और ये क्या बनेगा फिर, तो मेरे पास एफ ऑफ एक्स क्या आ रहा है ये, तो f of x equal to f of a आ गया, राइट। Because ये किसके इक्वल है भाई, ये कि देखो ये बचेगा यहाँ पे, और ये कितना बचेगा, ये कितना बनेगा भाई, ऑलमोस्ट मैं यहाँ से यहाँ तक लिमिट ले लूँ या यहाँ से यहाँ तक लिमिट ले लूँ डेल्टा पे, तो ज़ीरो ही है ऑलमोस्ट, क्योंकि जब मैं इसकी लिमिट पुट कर रहा हूँ ये भी वन बनेगा, ये भी वन बनेगा, राइट। तो मैं इसको लिख सकता हूँ वन। सो मेरे पास फाइनली क्या आ गया, ये आ गया, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखिए, ये भी इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी है, ये वाली property, f of x into delta of x minus a equal to f of a x minus a, right, ये प्रॉपर्टी है। तो मैं क्या करता हूँ, यही प्रोसीजर यूज़ करेंगे, आगे भी मैं एक दो प्रॉपर्टी यूज़ करा, प्रूव करवाऊँगा, उनमें भी यही यूज़ करेंगे। तो मैं क्या कर लेता हूँ, मैंने जी ऑफ एक्स क्या एक दूसरा फंक्शन मान लिया, किसको, इस कंप्लीट को। भाई मेरे को ये प्रूव करना है ना, तो मैं एफ ऑफ ए इधर ले आया, तो मैंने इस कंप्लीट को क्या मान लिया है, एक दूसरा फंक्शन जी ऑफ एक्स। मैं प्रूव करूंगा कि भी g x is a Dirac delta function, right. So where f of a is not equal to zero, f of a not equal to zero, ध्यान रखना, नहीं तो ये इन्फिनिटी हो जाएगा, यहाँ पे not defined हो जाएगा। तो मैंने क्या लेके चला हूँ यहाँ पे, f of a is not equal to zero. So g x क्या हो गया, अच्छा देखिए जी एक्स की डेफिनेशन देखते हैं, जो जब x not equal to a होगा तो Dirac Delta कितना होगा, ज़ीरो, और ये सब नॉन ज़ीरो है, Dirac Delta है क्योंकि ये भी नॉन ज़ीरो है, तो ज़ीरो इंटू समथिंग क्या बनेगा मेरे पास, हमेशा ज़ीरो। और जब exact x equal to a होगा, ये नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, तो ये क्या होगा, इन्फिनिटी। तो जी ऑफ एक्स कैसा आ रहा है, इस तरह का, तो कुछ Dirac Delta टाइप लग रहा है, बट Dirac Delta की यही कंप्लीट डेफिनेशन नहीं होती, उसमें क्या होता है और एक्स्ट्रा कि उसका the area under the Dirac delta function must be one unit होना चाहिए। सो, फिर हम एरिया निकाल लेते हैं, यानी ये इंटीग्रेशन चेक कर लेता हूँ एक बार। तो मैं इसका इंटीग्रेशन चेक कर रहा हूँ, तो जी एक्स की वैल्यू यहाँ पे पुट किया, एफ ऑफ ए कांस्टेंट है, बाहर आ गया। अब अभी फर्स्ट प्रॉपर्टी में मैंने प्रूव किया था ये, ये कितना था, अभी अभी फर्स्ट प्रॉपर्टी में प्रूव किया था, ये क्या था, एफ ऑफ ए के इक्वल था। Using first property, using property number one, ये प्रॉपर्टी यूज करके किया तो क्या आ गया, वन आ गया। तो इसका मतलब देखो जी ऑफ एक्स क्या आ रहा है, वन आ रहा है, ठीक है, Dirac Delta में भी ऐसा ही होता है, और जी ऑफ एक्स क्या है ऐसा। तो इस इक्वेशन को, इक्वेशन टू और इक्वेशन थ्री को यूज़ करके क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि g of x is a Dirac Delta function, और जहाँ ट्रांसलेटेड Dirac Delta function होगा क्योंकि एक्स इक्वल टू ए पे इसकी स्पाइक होगी, तो ये क्या आ जाएगा फ्रॉम वन, तो जी एक्स की जगह क्या पुट कर दूंगा मैं, delta of x, so it implies f of x delta x minus one equal to f of a delta x minus a, right. एक और स्पेशल केस है इसका, जैसे x equal to x naught है, इसको पुट कर सकते हैं क्योंकि एफ ऑफ ये क्या एफ ऑफ एक्स है, तो एफ ऑफ एक्स की जगह क्या है एक्स, तो यहाँ पे एक्स नॉट आ जाएगा, कोई नॉन जीरो कांस्टेंट है, ध्यान रखना। अच्छा एक्स नॉट अगर ज़ीरो हो जाए, एक्स नॉट क्या हो जाए ज़ीरो, तो आप चेक करना इसमें x into delta of x क्या बनेगा, एक्स इंटू डेल्टा एक्स क्या बनेगा, आप वैल्यू निकालना है इसकी, x into delta of x क्या होता है, ठीक है। ये असाइनमेंट के लिए दे रहा हूँ मैं आपको, इसको चेक करना। थर्ड प्रॉपर्टी पे आते हैं। सो, ये थर्ड प्रॉपर्टी है, आप इसका प्रूफ, अ, स्किप भी कर सकते हो, इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बस इसका रिजल्ट आपको याद रखना है, ठीक है। तो पहले, अ, जो फर्स्ट है और जो सेकंड प्रॉपर्टी है वो इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो क्या होता है कि भाई delta of a x equal to one over mod of a delta x, जहाँ पे ए क्या है is a non zero constant, ध्यान रखना यहाँ पे क्या है नॉन ज़ीरो है, ज़ीरो नहीं होगा ये, एक ऐसा है नॉन ज़ीरो कांस्टेंट। तो इसको प्रूव करने के लिए मैं अभी एक पार्ट के लिए प्रूव करवा देता हूँ। जैसे सपोज अब दो केस बनेंगे इसमें, मैं एक बार ए को ग्रेटर देन ज़ीरो ले लेता हूँ, एक बार less than zero. So suppose मैंने ए को ले लिया, a is greater than zero, तो मैं क्या मान लेता हूँ, let g of x is equivalent to a into delta of a x. इस पूरे फंक्शन को क्या मान लिया मैंने, जी ऑफ एक्स, राइट। उसमें भी पिछली प्रॉपर्टी में भी ऐसे ही किया था। तो अब चेक करता हूँ जी ऑफ एक्स का क्या नेचर होगा, जी ऑफ एक्स का क्या नेचर होगा। तो g of x equal to zero, zero होगा जब x not equal to zero, क्योंकि Dirac Delta बनेगा, तो भाई एक्स इक्वल टू ज़ीरो करो, ये बना ज़ीरो, और Dirac Delta ज़ीरो पे क्या होगा ज़ीरो, और not equal to sorry not equal to zero पे ज़ीरो, और ज़ीरो पे क्या होगा इन्फिनिटी। तो ठीक है, यहाँ पे Dirac Delta जैसा बिहेव कर रहा है, बट अभी Dirac Delta नहीं बोल सकते इसको, हमें क्या चेक करना पड़ेगा, वॉल्यूम भी चेक करना पड़ेगा। तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, G of x d x from minus infinity to plus infinity. तो जी ऑफ एक्स की जगह मैंने वैल्यू पुट किया a into delta of a x d x. So a x को क्या पुट कर रहा हूँ मैं, y. So it implies d x equal to d y by a, right. So यहाँ से क्या बन जाएगा, ए से a as it is delta of y d y, तो ए से ए कैंसिल, तो क्या बनेगा minus delta over x d of y into d x. Again ये क्या होगा वन, ठीक है। अब मैं इक्वेशन नंबर जो टू है और इक्वेशन थ्री है, इससे क्या बोल सकता हूँ कि it shows that g x is a Dirac delta function spiked at x equal to zero पे। यहाँ पे ए नहीं आ रहा ना, जीरो आ रहा, तो spike at equal to zero. So मैं क्या बोलूँगा, सो जी ऑफ एक्स क्या आ गया, डेल्टा ऑफ एक्स, तो मैं क्या पुट कर दूंगा यहाँ पे, ये माना था ना मैंने, ये लिया था, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा delta of x. So delta of x मैंने पुट किया तो क्या बन गया, from equation one delta of x equal to a by delta x, या फिर इधर से मैं भी पुट कर सकता हूँ, इधर लेके गया क्योंकि ये नॉन जीरो है, तो ये आ गई मेरे पास एक प्रॉपर्टी। ऐसे ही मैं जब ए को लेस देन ज़ीरो लेके चल रहा हूँ, ये मैं शो नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, आप इसको खुद शो कर लेना। इसमें क्या होगा, आपको क्या ले लेना, ए को है ना कुछ अल्फा माइनस ले लेना। Let put a equal to some minus alpha, where a को नेगेटिव होना ना तो अल्फा क्या होना चाहिए, ज़ीरो, पॉजिटिव होना चाहिए, तो ध्यान रखना। बस इसको जब प्रूव करोगे ना, पुट करके जब प्रूव करोगे तो क्या आ रहा होगा हमारे पास, delta of a x equal to minus one by a delta of, बिल्कुल सेम जो स्टेप्स इसमें मैंने फॉलो किए हैं वही सेम स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। तो मेरे पास क्या आ जाएगा फाइनली, दोनों इक्वेशन से क्या बोलूँगा मैं, जब ये नेगेटिव है तो माइनस आ रहा है, तो ऐसा कौन सा फंक्शन होता है, मोड। तो डेल्टा दोनों को कंबाइन करके लिखता हूँ, so equation from equation four and five, तो मेरे पास क्या आ गया, delta of a x equal to one over mod. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, आप इसको याद कर सकते हो, इसका रिजल्ट को। प्रूफ को एग्जाम के लिए स्किप कर सकते हो, तो प्रूफ पूछा नहीं जाएगा एग्जाम में, ठीक है। हो सकता है कि फर्स्ट और सेकंड का प्रूफ पूछ लिया जाए। तो एक और होता है कोरोलरी इसमें, तो इफ अगर ए क्या हो जाए इक्वल टू वन, ए क्या आ जाए इक्वल टू वन, तो मैंने पुट किया तो यहाँ से क्या आएगा delta of minus x equal to delta of x. ऐसे भी डायरेक्टली भी प्रूव कर सकते हो आप इसको, ठीक है। डेल्टा ऑफ माइनस एक्स को कुछ जी एक्स मान लेना इस तरह से। So Dirac delta function is a symmetric function, तो कैसा फंक्शन हो जाएगा एक symmetric function, right. So fourth property फिर से अगेन ये ऐसा फिफ्थ प्रॉपर्टी की तरह ही है, आप इसको स्किप कर सकते हो बस। हाँ, इसका रिजल्ट याद रखना हमेशा। इसमें क्या है, मैं क्या मान लेता हूँ, ये प्रूव करना है मेरे को, ठीक है। लास्ट में मैंने delta of minus x equal to delta of x prove किया था, इसमें क्या कर लेता हूँ, delta of a a minus x is equivalent to g of x, right. मैंने इसको क्या मान लिया है, g of x. So g of x क्या हो जाएगा, अच्छा जी ऑफ एक्स देखेंगे तो x equal x not equal to a पे क्या है, एक Dirac Delta है ये, तो ज़ीरो बनेगा और एक्स इक्वल टू ए पे इन्फिनिटी बनेगा, तो ठीक है, जी ऑफ एक्स क्या है, एक Dirac Delta की तरह बिहेव कर रहा है। बट फिर से अगेन हमें इसमें एरिया भी चेक करना पड़ेगा कि वन आ रहा है कि नहीं आ रहा। सो ठीक है, तो मैंने ये लिया जी एक्स की जगह delta of a x minus put किया, तो ए माइनस एक्स को वाई पुट किया, तो जो यूनिट्स हैं इस तरह से आ जाएंगे, रिवर्स हो जाएंगे ना, क्योंकि माइनस इन्फिनिटी, माइनस इन्फिनिटी या प्लस इन्फिनिटी हो जाएगी, लिमिट्स चेंज हो जाएगी, इंटरचेंज। लेकिन यहाँ पे माइनस है तो फिर से इंटरचेंज कर देता हूँ तो आ ही आ जाएगा। और अगेन ये क्या आ रहा है भाई, सो फिर से अगेन ये क्या बन रहा है, Dirac delta function. So from equation two and three हम क्या कह सकते हैं, जी ऑफ एक्स किसके इक्वल है, delta of x minus x. So क्या आ जाएगा मेरे पास, दोनों को जब कंपेयर करूँगा तो delta of a minus x equal to delta of x minus a, right. तो इस तरह से भी प्रूव कर सकते हो। ध्यान रखना यहाँ पे कोई भी कोफिशिएंट नहीं लिया, बस यही है as it is x minus a, यहाँ पे टू वगैरह नहीं लिया है मैंने, कोई भी कोफिशिएंट नहीं लिया है। ये नेक्स्ट प्रॉपर्टी में कराऊंगा, जब यहाँ पे मान लो टू एक्स प्लस वन हो जाए या टू एक्स माइनस वन हो जाएगा तो उसको कैसे सोल्व करेंगे, राइट। यहाँ पे अभी तक जितने भी क्वेश्चन कराए हैं मैंने, कोफिशिएंट क्या है वहाँ पे उसका एक्स का वन है, राइट। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टीज़ में भी इस टाइप के मैं कुछ करवाऊंगा। तो बस आज के लिए बस इतनी प्रॉपर्टी, नेक्स्ट में मैं और डिस्कस करूंगा, तीन चार प्रॉपर्टी और हैं, उसकी फूरियर ट्रांसफॉर्म, उसकी Laplace transform, Dirac delta function की। Thank you.